2024 में और स्पेशली अभी प्रेजेंट में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो गवर्नमेंट जॉब के लिए, कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है जहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो वो डिस्कस करेंगे। तीन से चार तरह की नोटिफिकेशन होंगे टोटल जॉब से डिस्कस करने वाला हूँ और Vacancies 9000 प्लस रहने वाली हैं। आप टेंथ पास हो, 12th पास हो, ग्रेजुएशन करी है, बी बी टेक है, फाइनल ईयर में हो, आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी तक अप्लाई नहीं करा तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि अभी जे के एस एस बी की Vacancies में थोड़ा सा डिले देखने को मिल रहा है रिजर्वेशन रूल्स की वजह से, और इसी वजह से अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, स्टडी को कंटिन्यू करना चाहते हो, आपको किसी न किसी जगह अप्लाई करना होगा, जिसकी वजह से, क्योंकि syllabus सेम रहने वाला, अगर आप इन पोस्ट के अप्लाई करोगे जे के एस एस बी की प्रिपरेशन अपने आप होती रहेगी। सबसे पहले जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है, आरपीएफ की बात करेंगे, रेलवे की बात करेंगे, आरआरबी की तरफ से Recruitment करी जा रही है। एक सब इंस्पेक्टर की पोस्ट, एक कांस्टेबल की पोस्ट, यहाँ पर टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकेंगे, यहाँ पे ग्रेजुएट वाले अप्लाई कर सकेंगे। age Limit अगर कांस्टेबल की बात करेंगे 18 से लेकर 28 ईयर्स जनरल कैटेगरी है, और सब इंस्पेक्टर 20 से लेकर 28 ईयर्स जनरल कैटेगरी है। जिनकी कैटेगरी बाकी है उन्हें रिलैक्सेशन यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे फाइनल डेट 14 मई तक रहने वाली है। और आज जिसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उसकी वीडियो आज ही डिस्कस करिए, जो लास्ट ईयर एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं न्यू टॉपिक से, वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो वो वीडियो भी अभी अपलोड करिए, आप जाके वो भी देख लीजिएगा। बाकी Vacancies की बात करेंगे, सब इंस्पेक्टर की 452 है और कांस्टेबल की Vacancies की अगर हम बात करेंगे 4208 Vacancies देखने को मिल रही हैं। दोनों का syllabus सेम रहता है। Reasoning के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स होंगे, मैथ के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स होंगे, General Awareness जिसमें History, polity, geography सब कुछ आता है, करंट अफेयर्स 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स होंगे। तो अभी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ की बात करेंगे, कांस्टेबल का कोर्स हम स्टार्ट भी कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको हमारी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगा, वहाँ पे जाकर एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए और आरपीएफ का कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे जीए की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, Reasoning और मैथ आपको लाइव करवाया जाएगा। फिलहाल वहाँ पर डिस्काउंट भी चल रहा है, अगर आप अभी परचेज करोगे तो डिस्काउंटेड प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो ये सबसे पहले होगी बात जो रेलवे की तरफ से Vacancies निकाली गई हैं। इसके बाद दूसरी तरफ हम चलेंगे, दूसरी नोटिफिकेशन की तरफ, वो आता है ssc की तरफ से। CHSL की Vacancies देखने को मिल रही है, जो कि 12th पास हो मिनिमम आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करना चाहते हो लास्ट डेट सेवन्थ ऑफ मई रहने वाले है, यानी कि कुछ दिनों का टाइम आपके पास है। आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो अप्लाई कर सकते हो। और एग्ज़ाम आपका जून या जुलाई के मंथ में होने जा रहा है, तो आपके पास एक पूरा टाइमलाइन सेट है कि एग्ज़ाम में कितना टाइम है, जून जुलाई के मंथ में एग्ज़ाम होने जा रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट भी कर सकते हो, अपनी तैयारी कर सकते हो। उसकी प्रिपरेशन कर लोगे सही से, जे के एस एस बी की अपने आप हो जाएगी, क्योंकि इसका syllabus भी कुछ इस तरह से रहता है। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा एल डी सी की पोस्ट होती है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट वगैरह होती है। यहाँ पर Vacancies थ्री सेवन टू, तीन हज़ार सात सौ बारह Vacancies आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं।
यहाँ पर syllabus की बात करूँ, paper का पैटर्न क्या रहता है, जो टीयर वन होता है उसमें जैसे इंग्लिश का रहेगा, बेसिक नॉलेज 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, है ना। इंटर Reasoning 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स का, mathematics 25 question 50 marks, general awareness 25 question 50 marks. ये तीनों पोर्शन जो है वो रेलवे में भी सेम है, चाहे आप कांस्टेबल की बात करो चाहे सब इंस्पेक्टर की बात करो, बस इंग्लिश एक्स्ट्रा आपको ऐड करनी पड़ेगी। और अगर सारा पोर्शन कवर कर लेते हो तो जे के एस एस बी की तैयारी आपके अपने आप ही हो जाएगी, बस जम्मू कश्मीर का पोर्शन सेपरेटली कवर करना पड़ेगा। ये सारा पोर्शन यहाँ का अच्छे से कर लोगे, जे के एस एस बी की तैयारी आपके अच्छे तरीके से हो जाएगी। तो कहने का मतलब अगर इनकी तैयारी करोगे तो जे के एस एस बी की अपने आप होती जाएगी। तो ये अगर यहाँ पे सिलेक्शन हो जाती है तो वो भी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है यहाँ पर। उसके बाद ये होगा सी एच एस एल की बात करेंगे, जिन्होंने बी ई बी टेक करी है तो जे ई के Vacancies भी अवेलेबल हैं, सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर जो फ्रेशर हैं वो अप्लाई ज़रूर कर सकते हैं। अप्लाई करने के लास्ट डेट एटीन ऑफ अप्रैल रहने वाली है। और अगर अप्लाई आपने कर दी, पेमेंट किसी वजह से नहीं कर पाए तो पेमेंट का टाइम नाइनटीन अप्रैल तक आपको दिया जा रहा है। और यहाँ पर भी एग्ज़ाम अगर आप देखोगे तो जून के मंथ में एग्ज़ाम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो इसकी बात करेंगे, इसमें एक टेक्निकल पोर्शन तो रहता ही है, और अपने टेक्निकल पर तैयार करते हो, नॉन टेक्निकल भी रहता है, जिसमें आपको General Awareness, Reasoning इस पर ज़्यादा फोकस करना पड़ता है, तो वो भी वेटेज वहाँ पे रखता है। तो फिर से वही बात हो जाएगी, इसकी तैयारी करोगे टेक्निकल ब्रांच आपकी है तो जे के एस एस बी की भी होगी, इसकी तैयारी भी आपकी अपने आप होती जाएगी। आगे चलते हैं, तो ssc का बेनिफिट ये होता है कि अप्लाई करने की फ़ी five hundred rupees application fee रहती है, और अगर कैटेगरी तो वो भी नहीं रहती। रेलवे की बात करेंगे, कैटेगरी नहीं है तो five hundred rupees application fee रहेगी, बट जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो फोर हंड्रेड रुपीज़ आपके अकाउंट में वापस रिफंड कर दिए जाएंगे। और कैटेगरी तो two fifty rupees application fee रहती है, जब एग्ज़ाम देने जाओगे तो सारे के सारे पैसे रिफंड होते हैं, ट्रांजेक्शन चार्जेस होते थोड़े से वो कटेंगे, बाकी सारी पेमेंट आपके अकाउंट में आ जाएगी। तो फ़ी का भी इतना ज़्यादा नहीं कि आप ज़्यादा फ़ी आप अप्लाई वगैरह नहीं कर सकते हो, वो भी यहाँ पर नहीं रहने वाला है। और इम्पोर्टेंट पोस्ट वो भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर लास्ट में हम बात करेंगे, ये इंडियन आर्मी की तरफ से टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स की बात करेंगे। यहाँ पर भी Vacancies देखने को मिल रही हैं, जिन्होंने बी बी टेक कर लिया फाइनल ईयर में है, एज ट्वेंटी से ट्वेंटी सेवन जो आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे परसेंटेज के बेसिस पे आपको कट ऑफ निकलता है और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। किसी तरह का रिटन एग्जाम, जैसे सी डी एस वाले बच्चे, सी डी एस वाले बच्चों को क्या करना पड़ता है, पहले रिटन एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ता है, फिर उनको ssc के लिए बुलाया जाता है। यहाँ पर आपको रिटन एग्जाम देने की ज़रूरत ही नहीं है, बस एग्जाम आपको फॉर्म अप्लाई करना है, अगर आपकी परसेंटेज है कट ऑफ में आती है तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। पाँच दिन का इंटरव्यू रहता है, मैक्सिमम नंबर ऑफ बच्चे जो एस्पिरेंट्स हैं वो पहले दिन ही रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। जो पहले दिन रिजेक्ट हो जाएंगे वो सभी घर, बाकी वहाँ पे स्टे करते हैं। तो नेक्स्ट फोर डेज तक इंटरव्यू वहाँ पे चलते हैं। तो फिर इंटरव्यू मेडिकल के बेसिस पे सिलेक्शन कर जाती है, पोस्ट आपकी लेफ्टिनेंट से यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। तो ये भी Vacancy थर्टी के आसपास यहाँ पे Vacancies, इतनी ज़्यादा Vacancies होती नहीं है, तीस के करीब Vacancies आपको देखने को मिल रही हैं। और इनका ये होता है कि अगर Vacancies बीस हैं या तीस Vacancy है तो इनको लगेगा तीस बच्चे एलिजिबल ही नहीं है, उनको लगेगा ऑफिसर्स को कि नहीं हमें वो ज़बरदस्ती की तीस की तो पोजीशन ही फिल करेंगे वहाँ पे। Vacancy चाहे सौ क्यों ना हो जाए, डेढ़ सौ क्यों ना हो जाए, उनको लगेगा कि हाँ तीस में से अगर बीस ही हमें लग रहा है कि हाँ ये लेफ्टिनेंट की पोस्ट के काबिल है तो वो बीस ही सिलेक्ट करेंगे, इनका ऐसा भी रहता है।
तो यहाँ पे Vacancies पर इतना ज़्यादा नहीं फोकस नहीं किया जाता है, आपको अपने इंटरव्यू पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा यहाँ पर। तो ये थे तीन चार इंपॉर्टेंट जॉब अपडेट। जब आप अप्लाई करना चाहते हो आज ही अप्लाई कर सकते हो, ज़्यादा डिले मत कीजिएगा। स्पेशली ssc की पोस्ट की बात करेंगे, लास्ट की में वहाँ पे अप्लाई करने में प्रॉब्लम आती है और सेंटर आपका जम्मू कश्मीर से बाहर भेज दिया जाएगा। और रेलवे ssc किसी भी पोस्ट के अप्लाई करते हो तो आपका एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो आपके जम्मू कश्मीर में ही रहने वाला है, तो वो भी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिल रही है, तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। इन सभी की जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है वो ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम पर अवेलेबल है। टेलीग्राम का लिंक भी आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगा, वहाँ पे जाके आपने ज्वाइन करना है, वहाँ पे फाइल्स वाले सेक्शन में जाना है, वहाँ पे पीडीएफ आपको सारे मिल जाएंगे। Thank you, जय हिंद। वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे।